सीधे उसके बाद देखिए ninety four, presumption and determination of age. This is very very important, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये सेक्शन आपके एग्जाम के लिए। प्रैक्टिकली भी आपने देखा होगा, सबसे बड़ा सवाल जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड के सामने जब किसी जुवेनाइल को पेश किया जाता है तो ये होता है कि उस बच्चे की एज क्या है। कई बार होता है ना, जैसे मतलब सत्रह सत्रह साल का बच्चा देख के वो लग रहा है कि अब वो सत्रह का भी हो सकता है, वो साढ़े अठारह का भी हो सकता है। तो बड़ी समस्या ये आती है कि उसके एज का आइडेंटिफिकेशन कैसे किया। भाई देखो, बारह साल का बच्चा तो देख के समझ में आएगा कि अठारह से कम है, लेकिन अपन हम लोगों ने इस एक्ट में कुछ चीजें ऐसी पढ़ी हैं जो सोलह से अठारह साल तक का बच्चा है उसने हीनस ऑफेंस किया तो उसको अलग तरीके से ट्रीट करेंगे। अब आपके सामने अगर एक पंद्रह साल का बच्चा और एक सोलह साल का या साढ़े सोलह साल का बच्चा खड़ा कर दिया जाए तो it is hard to distinguish कि किस एज ग्रुप में आ रहा है, है ना, ये मुश्किल है। ये आइडेंटिफिकेशन कैसे करेगा बोर्ड अगर उसके सामने ये समस्या आती है? कौन से वो अगर अदरवाइज एविडेंसेस नहीं है तो वो कौन सी चीजें हैं जिससे वो एज आइडेंटिफाई करेगा? ये दिया है चौरानवे में, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Where it is obvious to the committee or the board that the said person is a child, the committee or the board shall record such observation stating the age of the child as nearly as may be and proceed with the inquiry. जहां obvious है, समझ में आ रहा है, जैसा मैंने कहा कि देख के दस बारह साल का बच्चा देख के समझ में आएगा कि आठ साल का दस साल का होगा, अप्रोक्सीमेट जो भी एज आपको लग रही है वो लिख के आप प्रोसीडिंग चालू कर सकते हैं। उस केस में तो आप कर सकते हैं। लेकिन अगर अपन इसके अलावा बात करें and proceed with the inquiry under section fourteen or thirty-six as the case may be without waiting for further confirmation of the age. आप confirmation का wait मत करिए, अगर आपको prima facie देख के लगता है कि हाँ यार बच्चा उसकी approximate age लिखिए और proceeding चालू करिए। इसके बाद देखिए subsection two, in case the committee or the board has reasonable grounds for doubt, अगर reasonable ground है doubt का कि समझ में नहीं आ रहा क्या एज होगी regarding whether the person brought before it is a child or not, ये डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि वो बच्चा है या नहीं, वो अठारह से कम का है कि ज्यादा का है, अगर ये एलिमेंट ऑफ डाउट है, in that case shall undertake the process of age determination by seeking evidence by obtaining. कैसे एविडेंस, कौन कौन से एविडेंस ऑब्टेन करेगा, कौन कौन से एविडेंस एडमिसिबल होंगे for determination of age of that child, इसका जवाब यहां लिखा है। इसको बिल्कुल याद कर लेना है एक एक चीज, इससे प्री का क्वेश्चन बनने के बहुत चांसेस होते हैं और ऑप्शन में आप कंफ्यूज हो सकते हैं। सबसे पहले देखिए the date of birth certificate, school का डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट। अब डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट भी अलग अलग जगह से होता है, कौन सा मान्य है कौन सा नहीं। देखिए स्कूल के द्वारा दिया गया डेट ऑफ सर्टिफिकेट या फिर मेट्रिकुलेशन या equivalent certificate from the concerned examination board. जैसे सी बी एस ई की दसवीं की मार्कशीट में डेट ऑफ बर्थ लिखी होती है, इसीलिए वो डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ हर जगह माना जाता है, यहां पे भी माना जाएगा। उसके बाद देखिए the birth certificate given by corporation और अ म्युनिसिपल अथॉरिटी और अ पंचायत, जो लोकल अथॉरिटीज हैं उनका दिया हुआ बर्थ सर्टिफिकेट भी <clears throat> मान्य होगा। And only in the absence, अगर इन दोनों में से कुछ नहीं है तभी आप तीसरे ऑप्शन को अलाउ करेंगे, दोनों में से कुछ नहीं है तभी। And only in the absence of one and two above age shall be determined by an ossification test. और कोई दूसरा जो मेडिकल साइंस में आ जाए, फिलहाल ऑसिफिकेशन टेस्ट। ये भी सवाल बनता है कौन सा टेस्ट किया जाता है एज डिटर्मिनेशन के लिए, याद रखिएगा ऑसिफिकेशन टेस्ट। और कोई मेडिकल साइंस में नया टेस्ट आ जाता है डिटरमाइन करने का तो वो भी अडॉप्ट किया जा सकता है, लेकिन ये कब किया जाएगा? In the absence of these two. अगर इनमें से कुछ है तो फिर उसी पे प्रोसीड करेंगे, ऐसे केस में ऑसिफिकेशन टेस्ट नहीं होगा। ये सब क्वेश्चन बन सकते हैं प्री के।